बिहार के भागलपूर में फ्लाइट्स को उड़ान भढ़ने के लिए एक बार फिर से भागलपूर एयरपोर्ट को ले करके डिमांड बढ़ती जा रही है ये डिमांड गोपालपूर से विधायक गोपाल मंडल ने की है इसके लावा उन्होंने अपने ही सांसत पर निशाना साधा है और कहा है कि वो अपने शेत्र में नजर ही नहीं आते है अब सबसे पहले गोपाल मंडल के पूरे बयान को सुनिए यह मुद्दा उठाएंगे हवाई जाज चलना चाहिए और जगह भी बताएंगे गोड़ा डी अच्छा जगह है उसे और जमीन एक्वाइर किया जाए तो हवाई जाज अड़ावए हम बन सकता है किस तरह परसानी हो रहा सरे जगह ही नहीं है तो परसानी क्या हम पब्लीक को परसानी हो रही है हम लोगों को भी जरुत अभी हवाई जाज चलता ताराम से पटना चले जाते अब फिर सदन करके कुछ लिया थे सांसत तो कहते हैं कि इस पर बातचीत चल रही है वो जाएगा मगर दो बीजेपी के नेता है उनके चलते नहीं हो पा रहा है हम एक बात भूले हम अब की बार दिल जाएंगे किसी लीडर के माध्यम से हम हवाई मंत्रा ले वह जाएंगे और कोशिश करेंगे क्यों नहीं ब सांसत लेकिन नजर नहीं आते हैं कई बार देखा गया है भागलपुर्ण काफी कम नहीं जड़ाते हैं कहीं से आम लोगों सोभी मुलाकात में उपाती क्या लगता है सुरू से सांसत का इस्वभाव रहा है जब भी एमेले रहे ना फिर एमेले का छेतर नहीं जाना भाग से जीत जाना इनका तुर्वया है भेट करना चाहिए अगले चुनाओं में आते हैं समय में बहुत दिक्कत होगी कुछ दिन पहले जनता उनको घेरी वी थी सेंडी संपाण में का अप नजर नहीं आते हैं क्या कहें लिए अब उनको सुचना चाहिए नहीं क्या बोलें हैं लेकिन उनके जीत में आपका भी आहम रॉल आहम आहम भूमिका ऐसे तो प्रधान मंत्री का राय मुखमंती का लेकिन हमने जो बोट दिया अनुमंडल से भागल पूर अती गुपालकुर बिधान सबाते और भीपूर बिधान सबाने वह इसा कहीं मत में लिए लेकिन आपक तो आपने सुना गोपाल मंदल के बयानों को उनोंने अपने ही सांसत पर निशाना साथते वे बोला है कि वो अपने शेत्र में नजर नहीं आते हैं ना जाने वो कौन से काम करते हैं उन्होंने ये भी कहा कि शुरू से ही उनके सांसत का ये स्वभाब उनको नजर आया है इस खबर में इतना ही आप बारे रहें नियूस पियार के साथ और हमारे चानल को सबस्क्राइब जरूर कर ले इस वीडियो को लाइक और शेर भी करें धन्यवाद